Hello बच्चों, आप सबका स्वागत है BHOPAL ACADEMY में, है ना। हमारी जूलॉजी क्लास चालू होने जा रही है, ठीक है ना। इससे पहले कि हमारी क्लास चालू हो, मैं आपको बता देता हूँ कल जो हमने जूलॉजी में पढ़ा था उसके आगे आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं, ठीक है ना। तो जल्दी से जल्दी बेटा जुड़ जाइए, ठीक है बेटा, जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए, सबको शेयर कर दीजिए, सबको बता दीजिए, जल्दी से आ जाइए, ठीक है, जल्दी से आ जाइए। मैं देख रहा हूं कि आप कब जुड़ रहे हैं कि नहीं जुड़ रहे हैं। जल्दी से आ जाइए, जल्दी से जल्दी से, बस हम क्लास पांच मिनट में चालू करने जा रहे हैं। जल्दी से जुड़ जाइए बेटा। आज हमारी PNST की जूलॉजी की थर्ड क्लास है बेटा, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज की। दो क्लासेस हम पहले जाके पढ़ चुके हैं। अगर आपने दो क्लासेस हम मेरी नहीं देखी है तो BHOPAL ACADEMY channel को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लिंक मिल सके, ठीक है ना। तो याद रखिएगा कि ये थर्ड क्लास है, दो क्लास आप जाके BHOPAL ACADEMY channel पे देख सकते हैं। क्लियर है? जल्दी आ जाइए, जल्दी आ जाइए, जल्दी जल्दी बेटा, जल्दी आ जाइए, जल्दी ज्वाइन कर लीजिए। मुझे कमेंट करके बताइए, मैं देख रहा हूँ, मुझे कमेंट करके बताइए बेटा, जल्दी आ जाइए, ज्वाइन कर लीजिए क्लास को। हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, पाँच मिनट बाद स्टार्ट कर देंगे। ये हमारी जूलॉजी की थर्ड क्लास है PNST के लिए, जो स्पेशली है। बाकी वैसे कोई भी इसको अटेंड कर सकता है, लेकिन PNST के लिए खासकर उसको ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। जल्दी बेटा मुझे चैट में बताइए अगर आप आ गए हैं तो मैं स्टार्ट करूं। जल्दी बताइए मुझे, जल्दी बताइए आप आ गए हैं, मुझे इन्फॉर्म करिए। मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, बस दो मिनट में चालू कर दूंगा क्लास। बेटा जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए और शेयर करिए, जल्दी से सबको इन्फॉर्म करिए बेटा, जल्दी जल्दी मुझे इन्फॉर्म करिए अगर आप ज्वाइन कर लिए। बेटा वॉइस नहीं आ रही है? हेलो, वॉइस आ रही है? श्रुति बेटा वॉइस नहीं आ रही है, अब आ रही है बेटा? बेटा वॉइस नहीं आ रही है बेटा, इन्फॉर्म करिए मुझे, आ रही है अब?
मुझे बताइए वॉइस आ रही है बेटा? वॉइस आ रही है? जल्दी मुझे बताइए, वॉइस आ रही है? वॉइस आ रही है? अभी भी नहीं आ रही है? ठीक है बेटा, दो मिनट, दो मिनट, दो बेटा, अब आ रही होगी, अब आ रही है बेटा, अब आ रही है बेटा, अब आ रही होगी वॉइस, एक बार फिर से चेक करिए, वॉइस आ रही है? ठीक है बेटा, ठीक है श्रुति बेटा, है ना, आप एक बार अपना थोड़ा सा फोन चेक कर लीजिए कि वॉइस आ रही है, मुझे पता चल चुका है, ठीक है ना। क्लास को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, बाकी लोगों को बता दीजिए और जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए। हमारे PNST की जूलॉजी की थर्ड क्लास है, इससे पहले हमने बीमारियों के बारे में जाना था, आज हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और अपनी रक्षा के बारे में जानेंगे, हम बचते कैसे हैं एक्चुअल में। इससे के पहले मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको दो तीन बातें बता रहा हूं। अगर आपको हमारी क्लास चाहिए है, जैसे कि अभी हमारी क्लास YouTube पे चल रही है, जल्दी हमारी क्लास जो है हमारे ऐप पे अपलोड हो जाएगी, तो अगर आपको हमारे को ज्वाइन करना है और हमारी क्लास ज्वाइन करनी है तो ये आपको दिखाई दे रहा है एग्जाम 247, बेटा इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। और ये बेटा हमारा क्राउड है बेटा, ये हमारे जेई के अंदर सिलेक्शंस हैं, ठीक है बेटा। ये है, आप जब ये ऐप इंस्टॉल करेंगे तो बेटा ये अभी 43% ऑफ चल रहा है बेटा, ठीक है, ज्यादा दिन तक ऐसा ऑफ नहीं रहेगा।
अभी 43% ऑफ चल रहा है बेटा, ठीक है ना। आप अगर हमें ज्वाइन करना चाहते हैं जल्द से जल्द ऐप को जो है डाउनलोड कर लें। और बेटा कोई भी क्वेरी होती है अगर आपको, तो बेटा ये नंबर जो आपको दिख रहा है 162 वाला, ये जो नंबर बेटा आपको दिखाई दे रहा है 162 वाला, बेटा इसमें आप कांटेक्ट कर सकते हैं, इसमें भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर बेटा 162 वाला, इसमें आप अपनी इंफॉर्मेशन भेज सकते हैं। कोई कंफ्यूजन लग रहा है तो आप मुझे सीधा इस पर फोन कर सकते हैं बेटा, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ये हमारी जूलॉजी की क्लास है, इसके बाद आपकी बॉटनी क्लास लगेगी। शाम में केमिस्ट्री मैं ही लेता हूँ, तो शाम को केमिस्ट्री से मुलाकात करेंगे, ठीक है बेटा। तो बेटा ये हमारी PNST की टारगेट बैच की क्लास है, जूलॉजी 3, ठीक है बेटा, ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज। इससे पहले हमने बात की थी सेकंड क्लास में डिसीज के बारे में, हेल्थ के बारे में। अब हम बात करेंगे इम्यूनिटी के बारे में। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, पुरानी बातें मैं आपको हल्का सा बता देता हूं। पहला हेल्थ के बारे में, दूसरा हमने बात करी डिसीज के बारे में, क्लियर है। अब तीसरे नंबर में हम बात करेंगे बेटा इम्यूनिटी के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे बेटा? इम्यूनिटी के बारे में। क्या है इम्यूनिटी और हम कैसे बचते हैं इन सारी बीमारियों से, उसके बारे में हम बात करेंगे। चलिए हम इससे पहले कि इम्यून सिस्टम, ये है बेटा हमारा इम्यून सिस्टम, क्लियर है, ठीक है। एक्चुअल में बेटा होता क्या है कि जैसे कोई बैक्टीरिया या कोई वायरस अगर हमारे अंदर एंटर किया, फॉर एग्जांपल आप ऐसे समझ सकते हैं कि आप कहीं गए, कोई एक बैक्टीरिया वो आपकी बॉडी के अंदर चला गया, आपको सर्दी हो गई, खांसी हो गई, बुखार हो गई, ये सारी चीजें जो है ना बेटा वो आपको बचाने का एक तरीका है। कैसे देखते हैं, ये आपकी बॉडी है, आपकी बॉडी में बेटा पैथोजन आ जाता है। पैथोजन क्या है ये मैं बता चुका हूं, ठीक है। और ये आपकी बॉडी में कुछ ना कर पाए, इसीलिए किसको आना पड़ता है बीच में? इम्यून सिस्टम को। किसको आना पड़ता है बीच में? इम्यून सिस्टम को। याद रखना किसको आना पड़ता है भैया? इम्यून सिस्टम को। और इम्यून सिस्टम क्या करता है, इस पे जो है अटैक कर देता है। क्या कर देता है? अटैक। और इसके अटैक से ये पैथोजन आमतौर पे बच नहीं पाता। अब ये अटैक कैसा होता है? नंबर वन, हो सकता है आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा दे, सेकंड, म्यूकस बनाए जैसा कि सर्दी में होता है। थर्ड, थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट, एंटीबॉडी बनाए। क्या होती है एंटीबॉडी, ये हम आगे जानेंगे, ठीक है। या तो क्या बनाए, एंटीबॉडी बनाए, ठीक है, या तो क्या बनाए, एंटीबॉडी बनाए, या तो टेम्परेचर बढ़ा दे, म्यूकस बना ले, या एंटीबॉडी बनाए, ठीक है। ये पैथोजन के साथ ऐसा करता है इम्यून सिस्टम, याद रखिएगा थोड़ा सा, है ना। तो ये देखिए बेटा, पैथोजन कहाँ आ गया बेटा, हमारी बॉडी में, और हमारी बॉडी में आके बेटा इन्फेक्शन फैला दिया। फॉर एग्जांपल आपकी बॉडी में इन्फेक्शन हो गया, आपको खांसी आ रही, सर्दी हो गई, ये इन्फेक्शन हो गया। तो बेटा आपकी जो बॉडी है ना, इम्यूनिटी जो है ना, वो बेटा रिएक्शन देती है। क्या देती है बेटा, रिएक्शन। और इस रिएक्शन से होता क्या है बेटा, पैथोजन मर जाता है। क्या हो जाता है बेटा, पैथोजन पूरी तरह मर जाता है, ठीक है बेटा। इसको इम्यून सिस्टम कहते हैं, ठीक है बेटा। ऐसे काम करता है इम्यून सिस्टम हमारा। कैसे काम करता है, इस तरीके से। फॉर एग्जाम्पल कोई बैक्टीरिया आपकी बॉडी के अंदर एंटर कर गया, ठीक है, और आपको दिक्कत होने लग गई, धीरे धीरे आपकी बॉडी क्या करेगी, उस पर हमला कर देगी और उसको धीरे धीरे करके उसको मार देगी। क्लियर है? इम्यून सिस्टम ऐसे काम करता है। बीमारियों से बचने की यही तरकीब है हमारे पास, इससे अच्छी कोई तरकीब है नहीं, और इसी की वजह से हम जिंदा है, ठीक है। अब बेटा इम्यून सिस्टम कैसा होता है, क्या होता है, कैसे काम करता है, ये सब भी देखना पड़ेगा, ठीक है बेटा। इम्यून सिस्टम कैसा होता है और कैसे काम करता है ये भी हमको देखना पड़ेगा। तो देखिए बेटा, इम्यून सिस्टम, इम्यून सिस्टम क्या है, मैं फिर से आपको बता रहा हूं। जब भी कोई पैथोजन हमारी बॉडी में आ जाता है और इन्फेक्शन फैलाता है, तो हमारी बॉडी में कुछ केमिकल्स सिक्रीट होते हैं और उस पर हमला करते हैं बेटा, उसको इम्यूनिटी कहते हैं। और जो इम्यूनिटी को जनरेट करता है और ये पूरी प्रोसेस को कंडक्ट कराता है बेटा, उसको क्या बोलते हैं, इम्यून सिस्टम, प्रतिरक्षा तंत्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, प्रतिरक्षा तंत्र, याद रखिएगा। ये दो प्रकार का होता है बेटा, एक्वायर्ड मतलब उपार्जित, इसको बेटा उपार्जित बोलते हैं, और एक होता है बेटा सहज। सहज मतलब होता है इनेट। इनेट का मतलब क्या होता है बेटा, और इसका मतलब क्या होता है उपार्जित का। देखिए अगर आप पैदा हुए, फॉर एग्जाम्पल जब आप पैदा हुए उसके साथ ही आपके साथ इम्यूनिटी जो जो आई, जो जो पैदा होने के साथ गिफ्ट में मिला आपको, वो क्या कहलाती है बेटा, इनेट इम्यूनिटी, सहज प्रतिरक्षा। कौन सी प्रतिरक्षा, सहज। कौन सी प्रतिरक्षा, जो आपको जन्म के साथ मिली, विथ बर्थ। और ये किस फॉर्म में होती है, तो बेटा बैरियर्स के फॉर्म में होती है। हम इसके बारे में डिटेल में पढ़े, किस फॉर्म में होती है, बैरियर्स के फॉर्म में होती है, ठीक है।
अब बात करते हैं दूसरी वाली। बेटा नाम में ही राज छुपे होते हैं। कहाँ नाम राज छुपे होते हैं? नाम में। नाम क्या है? उपार्जित, उपअर्जित, ऊपर से अर्जित। नाम क्या है? उपअर्जित, यानी ऊपर से अर्जित, मतलब ये आपको जन्म के साथ नहीं मिलेगी, ये आपको गेन करनी पड़ेगी। और कैसे गेन करेंगे? एक्वायर करनी पड़ेगी R one R two response से। और ये अगर कोई, कोई पूछे आपसे कैसे गेन करेंगे तो एक्सपीरियंस से, या इस पे एक और बात अगर मैं कहूं तो मेमोरी से। इससे बेटा मेमोरी से, एक्सपीरियंस से या मेमोरी से। फॉर एग्जांपल ये देखते हैं इनेट इम्यूनिटी, ये देखिए मैंने आपको बताया इनेट इम्यूनिटी और यह है एक्वायर्ड इम्यूनिटी। इनेट, आपका बर्थ हुआ, बर्थ के साथ ही ये बैरियर के फॉर्म में आपकी बॉडी में है। किस फॉर्म में है बेटा? बैरियर के फॉर्म में आपकी बॉडी में है, इस फॉर्म में पाई जाती है और इसी फॉर्म में ये आपकी प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन करता है। तो क्या करता है? प्रोटेक्शन। ठीक है, नंबर वन ये। अब बात करते हैं बेटा एक्वायर्ड की। इसमें क्या होता है बेटा, जब आपको एक्सपीरियंस होता है किसी भी केस का तो आप रिस्पॉन्स करते हैं बेटा। क्या करते हैं? रिस्पॉन्स। ये दो प्रकार के होते हैं, वन और टू। आप क्या करते हैं बेटा? रिस्पॉन्स करते हैं, ठीक है, और इस रिस्पॉन्स से आपको मिलती है इम्यूनिटी। तो ये इम्यूनिटी आपको बचपन से नहीं मिली है, शुरू से आपके पास नहीं है, ना आखिरी तक आपके पास रहेगी, ठीक है। तो याद रखिएगा, इसलिए इसको एक्वायर्ड बोलते हैं, ठीक है ना, उपार्जित, उपअर्जित, अर्जित की हुई प्रतिरक्षा। इसको क्या बोलते हैं बेटा? इनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इनेट। ठीक है बेटा, जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए क्लास, है ना, हमारी क्लास स्टार्ट हो चुकी है। सुबी बेटा गुड मॉर्निंग बेटा, वॉइस आ रही है? ओके बेटा, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। श्रुति बेटा आपने म्यूट क्लिक कर दिया होगा इसलिए ऐसा हो रहा होगा बेटा, म्यूट हटा लीजिए पहले। आ रही है बेटा, ठीक है बेटा। राखी बेटा गुड मॉर्निंग बेटा, ठीक है ना। हम क्या करेंगे, एक दो टॉपिक पहले क्लियर करेंगे, उसके बाद में बीच में आपका चैट देखेंगे, ठीक है ना, और एक बार एंड में, ठीक है। चलिए ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये समझ में आया इनेट और एक्वायर्ड। वो इम्यूनिटी जो आपके साथ आई है, आप जब पैदा हुए थे आपके साथ आई थी, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? इनेट, यानी कि सहज, जो पहले से आई है। और जो आप बाहर से प्राप्त करते हैं उसको बेटा क्या बोलते हैं हम? एक्वायर, उपार्जित प्रतिरक्षा, अर्जित, है ना, बाहर से अर्जित की हुई, ठीक है। ये बेटा पहले मैं बात करूंगा इनेट इम्यूनिटी की। किसकी बात करूंगा? इनेट, सहज प्रतिरक्षा की, जो बचपन से आपके साथ है। बेटा ये चार, ये चार ऐसी इम्यूनिटीज हैं जो आपके साथ जब से आप पैदा हुए तब से ही। क्या क्या है? बैरियर्स होते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया कि बैरियर के फॉर्म में होती है। किस फॉर्म में होती है बेटा? बैरियर के फॉर्म में होती है, याद रखना। और ये बेटा रिस्पॉन्स के फॉर्म में होती है, मतलब ये क्या करती है? रिस्पॉन्स करती है कि आपने कैसा हमला किया। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि दो लोग हैं क्लास में, है ना, राम और श्याम। फॉर एग्जाम्पल राम जो है ना बेटा, वो क्या करता है, वो कोई भी चीज अपने सामने ऐसा रख लेता है, ठीक है, ताकि कोई भी अगर उसको मुक्का मारे तो ये प्रोटेक्शन का काम करे। ये तो ये क्या हो गया बेटा? बैरियर हो गया। क्या हो गया बेटा? ये बैरियर हो गया, ठीक है ना। राम ऐसा करता है। श्याम क्या करता है? श्याम अपने पास प्रोटेक्शन का सामान रखता है, पर वो ये देखता है कि सामने वाला हमला कैसा कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल समझ लीजिए उसने डंडे से हमला किया तो वो एक बैरियर लगा लेगा। फॉर एग्जाम्पल उसने चाकू से हमला किया तो वो एक लोहे का यहाँ कवच पहन लेगा, बुलेट चलाया तो बुलेट प्रूफ गार्ड पहन लेगा, ठीक है ना। तो रिस्पॉन्स देगा, रिएक्शन देगा कि भाई आप जो आप करोगे उसके हिसाब से रिएक्शन। वो कौन सी इम्यूनिटी बेटा? Acquired immunity. क्लियर है? इतना क्लियर हुआ? और जो शुरू से फिक्स है कि भाई वो फिक्स है, वो ऐसा ही रखेगा, चाहे आप कुछ कर लो, ठीक है ना, ऐसा ही रखेगा, ठीक। तो वो क्या कहलाती है बेटा? इन्नेट बैरियर कहलाता है। क्या कहलाता है? बैरियर। याद रखना, इसको भूलना मत, बैरियर बहुत क्वेश्चन आते हैं इससे, ठीक है। अब देखिए बेटा चार बैरियर हमारे सिलेबस में दिए हुए हैं। एक है बेटा फिजिकल बैरियर। फिजिकल नाम नहीं राज छुपा होता है, फिजिकल। यह अवरोध सूक्ष्म जीवों को प्रवेश को रोकता है, मतलब कहीं ना कहीं ये एंट्री को रोकता है, किसके? बैक्टीरिया की। चलिए बात करते हैं हम, क्या कहने का तात्पर्य है हमारा। चलिए तो पहले बेटा बात करते हैं हम फिजिकल बैरियर की। किसकी बात करते हैं बेटा? फिजिकल बैरियर। किसकी बात करते हैं बेटा? फिजिकल बैरियर की, है ना। इसको शारीरिक अवरोध कहते हैं। किस क्या कहते हैं बेटा? शारीरिक अवरोध, फिजिकल बैरियर। क्लियर है इतना? देखिए इसमें होता क्या है, जैसे ये है, अब समझ लीजिए आप कि ये एक बैक्टीरिया है, ये आएगा जरूर पर इसको एंट्री नहीं मिलेगी तो ये वापस हो जाएगा। बेटा ये जो आपको दिख रहा है ये है फिजिकल बैरियर। क्या है बेटा? फिजिकल बैरियर, याद रखना। ये एंट्री ही नहीं देता, ये क्या नहीं देता? एंट्री ही नहीं देता, ये फिजिकल बैरियर है, मैंने आपको बताया था ये। क्लियर है? फिजिकल बैरियर। एग्जाम्पल बेटा मेरे को नहीं लगता कि स्किन से अच्छा कोई एग्जांपल मौजूद है इस दुनिया में फिजिकल बैरियर का। ये देखिए भाई, कितने वायरस होंगे यहाँ, कितने बैक्टीरिया होंगे यहाँ इस वक्त। ये है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने ये बोर्ड टच किया, हो सकता है यहाँ वायरस या बैक्टीरिया था, मैंने इधर टच किया तो इसके ऊपर आ गए। ये ऊपर जरूर है बेटा, पर अंदर नहीं जा सकते। क्यों? इनके बीच में ये स्किन है, और स्किन क्या है बेटा? फिजिकल बैरियर है, मतलब एंट्री को अलाउ नहीं करता, अंदर जाने नहीं देता, बैक्टीरिया को अंदर जाने नहीं देता। इतना क्लियर हुआ? ठीक, ठीक है बेटा, इतना क्लियर हुआ आपको फिजिकल बैरियर। ठीक है, ये फिजिकल बैरियर बेटा, स्किन इसका सबसे आसान एग्जांपल है। क्लियर है? दूसरा फिजियोलॉजिकल बैरियर, दूसरा बेटा फिजियोलॉजिकल बैरियर, फिजियोलॉजिकल बैरियर, ठीक है, फिजियोलॉजिकल बैरियर क्या होते हैं ये? इनको कायिक अवरोध कहते हैं। क्या बोलते हैं बेटा इनको? कायिक अवरोध बोलते हैं। कायिक, कायिक का मतलब होता है रिएक्शंस जो आपकी बॉडी में होती है, जो प्रोसेस आपकी बॉडी में होती है। क्या होती है बेटा? प्रोसेस। प्रोसेस से होने वाला, प्रोसेस से होने वाला बैरियर, यानी जो प्रोसेस या कोई ना कोई केमिकल हो सकता है या कोई भी चीज हो सकती है जो प्रोसेस से बनती हो, जो बनती हो और निकलती हो, उसको क्या बोलते हैं बेटा? फिजियोलॉजिकल बैरियर। क्या बोलते हैं? फिजियोलॉजिकल बैरियर, कायिक अवरोध। ठीक है, जैसे टीयर्स, आंसू। आप देखना, आप गाड़ी चला रहे हो, फॉर एग्जांपल आप गाड़ी चला रहे हो बढ़िया तरीके से, एकदम शानदार तरीके से गाड़ी चला रहे हो आप, होता क्या है, एकदम अचानक से कोई कीड़ा चला गया, आपने रोका, आपने ऐसा किया, बहुत ज्यादा पानी निकलता, आंसू निकलता है बहुत ज्यादा मात्रा में। क्यों निकला? टीयर निकला। और ये क्या करता है, ये जो बैक्टीरिया होता है बेटा, या जो इंसेक्ट होता है, कोई कीड़ा है तो ठीक है, बैक्टीरिया हो या इंसेक्ट हो बेटा, उसको ना ये मार देता है। क्या कर देता है बेटा? बैक्टीरिया और इंसेक्ट को या तो मार देता है या तो उसको पूरी तरह खत्म कर देता है। क्योंकि इसमें बेटा NaCl होता है, वाटर के साथ क्या होता है बेटा? NaCl होता है, ठीक है, इसलिए उसको पूरी तरह जला देता है। क्लियर है? पूरी तरीके से एकदम फिनिश कर देता है उसको। इतना समझ में आया? मैं फिर से बता रहा हूं, साइको सॉरी फिजियोलॉजिकल जो बैरियर होते हैं वो कैसे बैरियर है? प्रोसेस से बनते हैं। जैसे आंसू, ये पहला है बेटा आंसू। जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं, आंख में कुछ कीड़ा गया तो आप तुरंत देखिएगा, जैसे आप चलाएंगे ऐसा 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 होता है। क्लियर है? ये Acid of stomach, saliva और टीयर्स। अब बात करते हैं बेटा सलाइवा, दूसरे HCl की बात मैं तीसरे नंबर पे करूंगा, तीसरे नंबर पे, ठीक है ना, भले सेकंड पे लिख दिया हूं, पहले मैं बात करता हूं सलाइवा की, ठीक है बेटा। ये आपकी बॉडी में बहुत ज्यादा मात्रा में बनती है, आप जो खाना खाते हैं इसमें वो मिक्स होती है बेटा। इसमें एक बैक्टीरिया होता है, उसका नाम है लाइसोजाइम। इसमें क्या है, एक बैक्टीरिया है, उसका नाम है लाइसोजाइम। इसका काम है बैक्टीरिया को मारना। ये एक लाइसोजाइम है, एंजाइम है जो बैक्टीरिया से मिलता है हमको। किससे मिलता है? बैक्टीरिया से मिलता है, पर हमारे सलाइवा में भी है, ठीक है। एक एंजाइम जो हमारे सलाइवा में, उसका नाम है लाइसोजाइम। ये एंजाइम हमारे सलाइवा में है, ठीक है बेटा। लाइसोजाइम जो है वो एंजाइम जो है हमारे सलाइवा में होता है, और ये बेटा किसको मारता है? तो ये बैक्टीरिया को किल करता है बेटा, बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। क्या करता है? बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। क्लियर है? अगर बैक्टीरिया यहां से बच गया तो HCl bacteria को या माइक्रोब्स को, माइक्रोब्स को क्या करता है बेटा? मार देता है। कैसे मारता है बेटा? बहुत हार्ड होता है HCl। देखिए 1.5 से 1.8 पीएच, इतना एसिडिक है ये, तेजाब, आप इसको क्या बोल सकते हैं? तेजाब। ये इतना एसिडिक है कि अगर आपने मान लीजिए एक ब्लेड अंदर डाल दी तो किसी तरह अपने पेट के अंदर पहुंचा दिया तो यकीन मानिए पूरी ब्लेड को गला देगा, इतना खतरनाक एसिड है ये HCl। और ये हमारे पेट में होता है टेक प्रोसेस के लिए, इसलिए इसको बोलते हैं फिजियोलॉजिकल बैरियर। क्या बोलते हैं? Physiological barrier. तीसरा मैंने आपको बताया सलाइवा, क्लियर है, ये भी फिजियोलॉजिकल बैरियर है। तो ये देखिए हमने बात की एसिड ऑफ स्टोमक की, सलाइवा की और टीयर्स की, तीनों चीजों की, ठीक है। अगला देखते हैं बेटा सेलुलर बैरियर। क्या बोलते हैं बेटा? Cellular barrier. देखो नाम में राज छुपा है, कोशिकीय अवरोध, मतलब कौन क्रिएट करेगा ये, कौन क्रिएट करेगा बेटा ये? सेल। कौन क्रिएट करेगी बेटा? सेल, कोशिकीय अवरोध। इसमें क्या होता है, सेल जो है वो माइक्रोब्स को किल करती है। कौन किल करती है बेटा? सेल। सेल जो है ना माइक्रोब्स को किल करती है, ठीक है। कोशिका जो है वो सूक्ष्म जीवों को मारती है, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया बेटा?
सेलुलर बैरियर। क्या पड़ गया है? सेलुलर बैरियर। क्लियर है? इसका नाम क्या पड़ गया है? Cellular barrier. क्यों पड़ा है? सेल मारती है बेटा। क्या मारती है? सेल मारती है। जैसे एग्जांपल डब्ल्यूबीसी, बेटा इसकी जान है डब्ल्यूबीसी, और हमारी इम्यूनिटी की जान है डब्ल्यूबीसी। पूरी की पूरी इम्यूनिटी हमारी बॉडी की, हम ठीक होते हैं किसी भी बीमारी से, कैसे भी ठीक होते हैं, पूरी की पूरी इम्यूनिटी कौन जनरेट करती है? डब्ल्यूबीसी। मैक्सिमम रोल इसी का। क्लियर है? डब्ल्यूबीसी हर काम करती है। डब्ल्यूबीसी में बेटा यहां नाम दिए हुए हैं, मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, प्राकृतिक हत्यारा, मैक्रोफेज। मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, एनके सेल बोलते हैं बेटा, नेचुरल किलर, प्राकृतिक हत्यारा, मैक्रोफेज। ये बेटा डब्ल्यूबीसी। बेटा ये तीनों, आप मोनोसाइट की बात करिए, आप नेचुरल किलर सेल की बात करिए, आप लिम्फोसाइट की बात करिए, बेटा ये क्या है तीनों? डब्ल्यूबीसी। और बेटा जो माइक्रोफेज होता है ना, ये सेल है बेटा, ये डब्ल्यूबीसी का भी पार्ट कई लोग मानते हैं इसको, लेकिन मेरे हिसाब से अलग सेल है। इसको महाभक्षाणु या वृहद भक्षाणु भी बोलते हैं। दो नाम से जाना जाता है, वृहद भक्षाणु और महाभक्षाणु, याद रखना, ठीक है। मैक्रो वृहद भक्षाणु, क्या बोलते हैं इसको? वृहद भक्षाणु। तो याद रखिएगा, सेलुलर बैरियर के रूप में हमारी मदद कौन करता है? सेल करती है। और सेल में भी हमारे पास चार एग्जाम्पल है, मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, एनके सेल और चौथी है मैक्रोफेज। क्लियर है? मैक्सिमम आपको डब्ल्यूबीसी दिख रही है, ये स्पेशल सेल है। क्लियर हुआ? ठीक है, ये क्लियर हुआ। साइटोकाइन बैरियर, बेटा नीट में क्वेश्चन काफी आया हुआ है, काफी पूछा जाता है कि साइटोकाइन बैरियर क्या होते हैं। बेटा साइटोकाइन बैरियर एक्चुअल में ऐसे बैरियर्स होते हैं जो आपको आमतौर पे ना वायरस वगैरह से बताते हैं, या साइटोकाइन का मतलब होता है कहीं ना कहीं ये सेल के प्लाज्मा से डिपेंड करते हैं। किस पे डिपेंड करते हैं बेटा? सेल के प्लाज्मा से, स्पेशल टाइप के होते हैं। क्या होते हैं बेटा? स्पेशल टाइप के। तो ऐसे बैरियर्स जो स्पेशल टाइप के एकदम होते हैं उसको बोलते हैं साइटोकाइन बैरियर।
क्लियर है? एक एग्जांपल बेटा इंटरफेरॉन। इंटरफेरॉन जो है बेटा वो वायरस को मारने का काम करता है। किसको मारने का काम करता है बेटा? वायरस को। इंटरफेरॉन किसको मारने का काम करता है बेटा? वायरस को, याद रखिएगा, ठीक है। तो बेटा हमने सबसे पहले देखा इम्यून सिस्टम क्या है, फिर हमने देखा दो टाइप के होते हैं, एक इम्यूनिटी जो आपको जन्म के साथ मिलती है बेटा उसको इन्नेट इम्यूनिटी कहते हैं, और जो इम्यूनिटी आपको एक्सपीरियंस या मेमोरी बेस्ड मिलती है बेटा उसको एक्वायर्ड कहते हैं। पहले हमने देखा इन, इन, इनेट को, सहज को। इसमें बेटा हमने देखा इसमें बैरियर्स होते हैं चार। पहला फिजिकल बैरियर, स्किन रोकती है एंट्री को। दूसरी साइको या फिजियोलॉजिकल बैरियर, ये अगर एंट्री ले लिया उसके बाद मारते हैं। तीसरा सेलुलर बैरियर, स्पेसिफिक बैरियर होते हैं ये, मतलब जैसे चुन चुन के मारते हैं, चुन चुन के। एससीएल का ऐसा है वो तो हमेशा निकलेगा, अगर बैक्टीरिया आ गया तो मर गया, नहीं आया तो नहीं मरा। लेकिन सेलुलर बैरियर जो होते हैं बेटा ये चुन चुन के मारते हैं। आगे हम पढ़ने वाले हैं इनके बारे में बहुत डिटेल में। उसके बाद साइटोकाइन बैरियर, स्पेशल बैरियर्स होते हैं, स्पेशल केमिकल्स होते हैं, जैसे इंटरफेरॉन। इंटरफेरॉन बेटा वायरस को मारने के लिए बहुत स्पेसिफिक बैरियर है। क्या है? वायरस को मारने के लिए स्पेसिफिक बैरियर है। क्लियर है? इतनी बात मैं क्लियर कर पा रहा हूं, ठीक है, ठीक है बेटा। एक्वायर्ड इम्यूनिटी पढ़ना इससे पहले अगर आप बता दीजिए इसमें आपको कहीं डाउट लग रहा हो तो। बेटा इतनी समझ में आ गई आपको? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बेटा, सबको गुड मॉर्निंग। ठीक है बेटा, गुड मॉर्निंग बेटा। बेटा कमेंट करिए, है ना, चैनल को शेयर करिए और वीडियो को शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, ठीक है। और जो पुराने वीडियो जिन्होंने नहीं देखा है, जो थर्ड वीडियो में सीधा आए हैं, फर्स्ट और सेकंड वीडियो आपको चैनल में मिलेगी, उसके लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को क्लिक करना है ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और पुराने वीडियो जाके देखिए। क्लियर है? ये टॉपिक आपको तभी क्लियर होगा, पुराने वीडियो आपको देखने पड़ेंगे। ज्यादा लोग को शेयर करिए। और कल मैंने कैसा पढ़ाया जूलॉजी में उसके बारे में मुझे बताइए, ठीक है। और कल हमारी केमिस्ट्री की जो क्लास लगी उसके बारे में आप जाके हमारी जो केमिस्ट्री की वीडियो है जो अपलोड हो चुकी है उसमें आप जाके कमेंट करके बता सकते हैं। क्लियर है? शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक। कोई डाउट नहीं है सुबी बेटा? ठीक है, ठीक है, कोई डाउट नहीं है। फिर से एक बार बोल रहा हूं, किसी को कोई डाउट हो तो बताइए, वरना मैं आगे बढ़ रहा हूं। ठीक है, मैं ये समझ लूं कि आपको कोई डाउट नहीं है, क्लियर हो गई, सबके पास है प्रतिरक्षा? हाँ बेटा कोई डाउट नहीं है, नहीं है सुबी बेटा। और कोई बेटा किसी को कोई डाउट हो तो क्लियर करिए, बताइए मुझे, मैं एक बार बता दूंगा उसको। ठीक है बेटा, है ना। तो मैं ये मान रहा हूं कि किसी को कोई डाउट नहीं है, ठीक।
ठीक है बेटा, है ना? तो मैं ये मान के चलता हूं किसी को कोई डाउट नहीं, ठीक है। अब हम बात करते हैं बेटा दूसरी इम्यूनिटी की। किसकी बात करते हैं बेटा? दूसरी इम्यूनिटी की। ये क्या है बेटा? एक्वायर्ड। एक्वायर्ड का मतलब बचपन से नहीं है, पानी पड़ती है, समझ रहे हो? इससे पहले जो पढ़े थे बचपन से ही अमीर है भाई, बचपन से। आंसू, अरे रो रहे हो कि नहीं छोटेपन से? छोटे थे तो कैसा रोते थे, एकदम चिल्ला चिल्ला के आंसू निकल रहा है। खाना खा रहे हो बचपन से, अरे खा रहे हो कि नहीं खा रहे हो? खा रहे हो ना, एचसीएल निकल रहा है, है ना, सलाइवा भी निकल रही है, खाना खा रहे हो तो इतना क्लियर है। सेल बचपन से लिम्फोसाइट, बचपन से मोनोसाइट, जब से पैदा हुए तब से है, जब से पैदा हुए तब से केमिकल निकल रहा है, जब से पैदा हुए तब से स्किन है, ठीक। तो इन्नेट इम्यूनिटी में हमने जितनी पढ़ा है वो सारी चीजें आप जब से पैदा होते हैं तब से आपके साथ चलती हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। जब से आप पैदा होते हैं तब से लेके आपके साथ हमेशा रहने वाली है, क्लियर है। पर ये जो है बेटा, ये आपके साथ हमेशा नहीं रहने वाली, एक्वायर्ड, ये बचपन से नहीं रहती, ये आप हासिल करते हैं। समझ लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे रोना बचपन से आया आपको, आपने थोड़ा सा सीखा आपको आ गया, ये सारी चीजें बचपन से आपके साथ है। पर कुछ जो आप नए कॉन्सेप्ट पढ़ते हो, जूलॉजी पढ़ रहे हो, केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, ये सब बचपन से नहीं है बेटा, इनको सीखना पड़ता है और सीखने के लिए बार बार एक्सपीरियंस करना पड़ता है और मेमोरी का यूज करना पड़ता है। क्लियर है? तो ये इम्यूनिटी ऐसी इम्यूनिटी है बेटा जो किस पे बेस्ड है, तो पूरा का पूरा इसका जो बेस है वो एक्सपीरियंस है। क्या है? एक्सपीरियंस। आप कितने बार उन बीमारियों को समझे हैं और कितने बार आपके शरीर ने उन बीमारियों को जांचा है, परखा है, सीखा है, ये डिपेंड करता है कि आप उससे कैसे लड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक एग्जाम्पल आपको देता हूं, ठीक है। राम और श्याम मेरा फेवरेट एग्जाम्पल है, मैं आपको बताता हूं। समझ लीजिए राम जो था, ठीक है, उसको कोई आइडिया नहीं था कि श्याम कैसे लड़ता है, ठीक है। राम ने क्या किया, एकदम कराटे वराटे सीख लिया एकदम जोरदार तरीके से, और ये सोच के गया कि वो जब भी ऐसे चलाएगा मैं ऐसा करके और सीधा उसको मार दूंगा। क्लियर है? श्याम, राम ने ऐसा सोचा। राम जैसे ही गया श्याम से लड़ने, उसको पता ही नहीं था सामने वाला कैसे हमला करने वाला है, वो ऐसा ऐसा करता रहा, श्याम ने उसको साइड से मार दिया। वो ऐसा ऐसा करता रहा, श्याम ने उसको साइड से मारा और वो गिर गया। क्यों? उसके पास इससे पहले कोई एक्सपीरियंस नहीं था ऐसे लड़ाई का, एक भी बार उसने लड़ाई लड़ी ही नहीं, कैसे पता होगा? युद्ध लड़ा ही नहीं, कैसे पता वो कैसे लड़ते हैं, क्या प्लानिंग होती है। क्लियर है? सेम इसका भी वही कॉन्सेप्ट है। इस ये इम्यूनिटी पूरी की पूरी एक्सपीरियंस पे डिपेंड करती है कि आप कितने बार कैसे कैसे बीमारियों से उलझे हैं।
Immunity which is depend on experience, immunity experience, ऐसी इम्यूनिटी जो आपके एक्सपीरियंस पे डिपेंड करती हो, वो कौन सी इम्यूनिटी बेटा? Acquired immunity. और जो आपको बचपन से ना मिली हो, आपको पानी हो, प्राप्त करनी पड़े, उसको क्या बोलते हैं बेटा? एक्वायर्ड इम्यूनिटी, ठीक है। वह प्रतिरक्षा जो अनुभव से प्राप्त होती है, वह प्रतिरक्षा जो अनुभव से प्राप्त होती है, क्लियर है। जैसे मैच्योरिटी, परिपक्वता, मैच्योरिटी में क्या होता है, बचपन से नहीं होती बेटा, जैसे जैसे आप चीजों को समझते जाते हैं, आप सीखते जाते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, मैं एग्जाम्पल देता हूं, आपने एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराया, इससे पहले आपने कभी प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराया नहीं था, आपको सब नॉलेज था, पर आपको यही नॉलेज नहीं था कि एक्चुअल में जो भी प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करते हैं उसमें एंडिंग में कुछ नाश्ता वास्ता देना पड़ता है। समझ लीजिए, मान लीजिए आपको आइडिया नहीं था, लेकिन आपसे गलती हो गई, सबने आपको थोड़ा बहुत सुना दिया, अब आपने इसको मेमोरी में डाल दिया। अब जब भी अगली बार कोई प्रोग्राम आप ऑर्गेनाइज करेंगे तो बेटा नाश्ते के बारे में पता करके रखेंगे। अरे करके रखोगे कि नहीं रखोगे ना, एक्सपीरियंस। तो बेटा ये इम्यूनिटी किस पे बेस्ड होती है बेटा? पूरी की पूरी एक्सपीरियंस पे बेस्ड होती है, ठीक है। चलिए, this is immunity depends on memory. Experience हुआ है वो ठीक है, याद रखना जरूरी है। अगर आपने भूल गए अपनी गलतियों को, अगर आप भूल गए तो कैसे ठीक करोगे? तो एक्सपीरियंस के आपके पास क्या होनी चाहिए बेटा? एक प्रॉपर मेमोरी होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एक प्रॉपर मेमोरी होना चाहिए जिसके आधार पे आप उससे लड़ सके। जैसे उसको याद था कि ऐसे मारता है, अब की बात जैसी हो गया, जैसे हुआ है वो नीचे झुक गया, साइड से निकला, अब उसने मारा, राम ने अब श्याम को मारा। पिछले बार पढ़ी थी एक, है ना, ठीक है। तो स्मृति पर आधारित है बेटा, क्या किस पर आधारित है? स्मृति, मेमोरी पर आधारित है, ठीक है। दो टाइप है बेटा इसके, दोनों टाइप हम बढ़िया आराम से पढ़ेंगे। एक है बेटा ह्यूमोरल इम्यूनिटी या इम्यून रिस्पॉन्स बोलते हैं इसको, एक है बेटा सीएमआई, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, ठीक है। दो टाइप के होते हैं, एक है बेटा ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स और एक है बेटा सीएमआई, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। अब इनका नाम ऐसा क्यों पड़ा, नाम में राज। देखिए, ह्यूमोरल का मतलब होता है बेटा लिक्विड या फ्लूइड, क्लियर है। तो ऐसी इम्यूनिटी या तो कोई लिक्विड के द्वारा कंडक्ट हो, या तो कोई फ्लूइड हो, यानी कोई रस, कोई या तो द्रव हो, या तो कोई ना कोई ऐसा लिक्विड मटेरियल हो, ठीक है, जिससे कंडक्ट हो। जैसे कि सबसे ज्यादा जिस जो इससे कंडक्ट होती है वो है ब्लड। किससे कंडक्ट होती है? ब्लड। ब्लड। कई जगह पे प्लाज्मा से भी आप इसको कंडक्ट होते देख लेंगे। लिम्फ, लिम्फ से भी कंडक्ट होती है, ब्लड से कंडक्ट होती है, प्लाज्मा से कंडक्ट होती है और लिम्फ से कंडक्ट होती है। तीनों फ्लूइड है, अंडरलाइन, तीनों फ्लूइड है, तो इसलिए इसको ह्यूमोरल इम्यून रिस्पॉन्स बोलते हैं, तरल प्रतिरक्षा। क्या बोलते हैं बेटा इसको? तरल प्रतिरक्षा, क्योंकि इसका जो बेस होता है वो क्या होता है बेटा? लिक्विड होता है, फ्लूइड होता है, जैसे कि ब्लड, प्लाज्मा और लिम्फ, ये सब लिक्विड है बेटा, ठीक है, याद रखना इसको, भूल मत जाना। अब इसमें तो कुछ बताने की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए। सीएमआई क्या है बेटा? सीएमआई, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। क्या होगी बेटा इसकी बेस? सेल। क्या होगा? सेल। क्लियर है? मैं फिर से बता रहा हूं, एक बार इसको रिपीट करता हूं। एक्वायर्ड इम्यूनिटी क्या होती है? वो प्रतिरक्षा जो हम अर्जित करते हैं, ठीक है, किस आधार पे? एक्सपीरियंस पे, और हमारे मेमोरी में सेव कर लेते हैं, उसको हम एक्वायर्ड इम्यूनिटी बोलते हैं। पहले से नहीं थी, हमने पाली। क्लियर है? कैसे होती है? दो होती है, एक हम फ्लूइड के माध्यम से इसको कंडक्ट कराते हैं, सेकंड होती है बेटा हम सीएमआई, सेल के मीडिएटेड, यानी सेल से कंडक्ट कराते हैं। क्लियर है ये दोनों बातें? बेटा पहली इम्यूनिटी को पढ़ते हैं, इसको बोलते हैं बेटा ह्यूमोरल या तरल प्रतिरक्षा। क्या बोलते हैं बेटा? तरल प्रतिरक्षा, ठीक है। पढ़े पहली वाली तरल प्रतिरक्षा बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, PNST नीट में आती है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, आता है, बहुत ज्यादा आता है। तो बेटा ये दो हैं बेसिकली, दो ऐसी चीजें हैं जो एच आई आर तरल प्रतिरक्षा कंट्रोल करते हैं। पहला बी लिम्फोसाइट, दूसरा टी लिम्फोसाइट। बेटा पहला है बी लिम्फोसाइट, दूसरा है टी लिम्फोसाइट। PNST में बेटा तीन बार आ चुका है कम से कम टी और बी के बारे में, क्लियर है। PNST में बेटा टी और बी के बारे में तीन या चार बार आ चुका है, क्लियर है। तो क्या होता है बी का मतलब? वो इम्यूनिटी जो बोन मैरो, अस्थि मज्जा, वो लिम्फोसाइट जो कहां बने? बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में। कहां बन रही हो बेटा? बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में। उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? B lymphocyte. बी का मतलब बोन मैरो। ये PNST में आया हुआ क्वेश्चन है, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख सकते हैं, मैं आपको कराऊंगा, टेंशन मत लीजिए। जैसे ही टॉपिक खत्म होगा हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे, पीवाईक्यू। बी का मतलब क्या है बेटा? बोन मैरो। क्या है बेटा बी का मतलब? बोन मैरो, याद रखना। टी का मतलब बेटा थाइमस ग्लैंड। बोन मैरो समझ रहा है? ये रीढ़ की हड्डी बेटा, ये, ये जो रीढ़ की हड्डी होते हैं ना, इसके बीच में गैप पाए जाते हैं बेटा। ये है बोन और ये है बेटा मैरो, जो आपको दिखाई दे रहा है ना, ये है मैरो और ये है बोन। बोन, बोन के बीच में गैप होता है बेटा, मैरो होते खाली जगह होती है, वहां पे ये बनती है, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया बेटा? इसका नाम खाली जगह को बोन मैरो, और लिम्फोसाइट वहीं बनती है, इसलिए B lymphocyte, bone marrow lymphocyte. T lymphocyte बेटा थाइमस ग्लैंड में बनती है, थाइमस ग्लैंड बेटा यहां, ये ट्रैकिया में लगी होती है, जस्ट हार्ट के बाजू में, इधर पे लंग्स के जस्ट इधर आजू बाजू में लगी होती है, यहाँ पे एकदम सेंटर में आपको दिख पा रहा है सेंटर भाग, ये ये वाला सेंटर भाग है। क्लियर है? थाइमस ग्लैंड, टी लिम्फोसाइट, नाम में राज छुपा है, टी से थाइमस, कौन सी ग्लैंड है ये? थाइमस ग्लैंड है। बी लिम्फोसाइट, बी से बोन मैरो। क्लियर है? अब देखिए बेटा दोनों का काम क्या है, ठीक है। देखो ये दोनों ही सीएमआई में है, ये दोनों सेल भी हैं और ये दोनों लिक्विड ब्लड में भी पाई जाती हैं, ये ब्लड में भी पाई जाती हैं और ये सेल भी हैं, तो वहां भी इसी को पढ़ना है, यहां भी इसी को पढ़ना है, पर काम अलग अलग है बेटा, काम जो है ना वो अलग अलग है। कैसे बेटा? बी लिम्फोसाइट एच I R में, तरल प्रतिरक्षा में बी लिम्फोसाइट क्या प्रोडक्ट क्या बनाती है बेटा? प्रोटीन बनाती है। क्या बनाती है बेटा? प्रोटीन बनाती है। क्या होती है ये प्रोटीन? यही है एंटीबॉडी, यही है एंटीबॉडी, प्रोटीन बनाती है। बी लिम्फोसाइट इस इम्यूनिटी में क्या बनाती है? प्रोटीन बनाती है। क्या बनाती है? प्रोटीन। जबकि ये जो है ये सिर्फ हेल्प करती है बेटा प्रोटीन प्रोडक्शन में। कौन? T lymphocyte. मैं फिर से आपको बता रहा हूं, एच आई आर में दो immunity, B lymphocyte, T lymphocyte. B lymphocyte कहां होती है बेटा? बोन मैरो में, इसलिए B lymphocyte. T lymphocyte thymus में होती है, इसलिए T lymphocyte. Help in protein production, T जो है प्रोटीन प्रोडक्शन में हेल्प करती है, ये बनाती है। फॉर एग्जाम्पल आपने एक कोई काम कार्यक्रम में आप गए थे, एक कोई व्यक्ति था वो फूलों को सजा रहा था, आपने क्या किया बेटा? उसको फूल दिए, ये लो भाई, ये लो सजा दो, ठीक है भैया अच्छे से सजाना ना, उधर देख के ऊपर, भैया ये फूल ले लीजिए, दूसरा वाला दू, ये फूल ले लीजिए। क्लियर है? आप समझ रहे हो मेरी बात को? फूल आप दे रहे हो, आप हेल्प कर रहे हो, आप सजा नहीं रहे हो। तो ये जो है ना बेटा सजाने का काम करती है, प्रोटीन प्रोडक्शन का काम करती है, जबकि ये क्या काम करती है बेटा? हेल्प करती है कि भाई मैं पीछे से हेल्प कर रही है। क्लियर है? ये देखिए बी लिम्फोसाइट क्या कर रही है बेटा? प्रोटीन की आर्मी बना रही है, प्रोटीन की सेना बनाती है, ये जो लड़ने में काम करती है। क्लियर है? और इन्हीं को बेटा हम क्या बोलते हैं? एंटीबॉडी। क्या बोलते हैं बेटा? एंटीबॉडी। तो याद रखिएगा बी लिम्फोसाइट प्रोटीन की सेना बनाती है, प्रोटीन आर्मी बनाती है, जिसको हम क्या कहते हैं? एंटीबॉडी। और ये जो होती है बेटा टी लिम्फोसाइट, ये क्या करती है बेटा? Help in formation of antibody. किसमें हेल्प करती है? एंटीबॉडी के फॉर्मेशन में। जबकि ये जो है बेटा बी लिम्फोसाइट, जो बी लिम्फोसाइट है वो प्रोटीन की आर्मी बनाती है, जबकि ये जो हेल्प इन फॉर्मेशन करती है, कौन बेटा? हेल्प इन फॉर्मेशन में है एंटीबॉडी। क्लियर है? ये कौन करती है? T lymphocyte. क्लियर है? इतना क्लियर हुआ बेटा? इसके आगे हम एंटीबॉडी के बारे में पढ़ेंगे। पहले ये बताइए आज आपको ये क्लियर हुई ये वाली इम्यूनिटी? बताइए मुझे जल्दी।
शुभांगी बेटा, ठीक है बेटा, ठीक है बेटा, ओके, है ना, समझ में आ गया है ना, मतलब मैं ये मान के चलूं, चलिए ठीक है, ये क्लियर हुआ, ये क्लियर हुआ, ठीक। मैं फिर से आपको बता रहा हूं थोड़ा सा चल के, इसलिए बार बार बोल रहा हूं, यहां से क्वेश्चन बहुत आते हैं बेटा, चाहे PNST दे चाहे नीट दे। नीट में यहां से बहुत क्वेश्चन आता है, PNST में यहां से क्वेश्चन आते हैं, मैंने आपको अभी थोड़ा देर पहले ही बताया था, ठीक है। एक्वायर्ड इम्यूनिटी, इम्यूनिटी एक्सपीरियंस, ऐसी इम्यूनिटी जो एक्सपीरियंस से मिले, नंबर वन। नंबर टू, मेमोरी होनी चाहिए उसकी। टाइप होते हैं दो, एक फ्लूइड पे काम करती है, फ्लूइड में मौजूद होती है, ब्लड में, उसको क्या बोलते हैं, एच आई आर। दूसरी क्या होती है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, जो स्पेसिफिक सेल होती है हमला करने के लिए, क्लियर है। इसके बाद मैंने आपको एच आई आर बताया, humoral immune response, B lymphocyte, T lymphocyte, नाम में राज, बी मतलब बोन मैरो, टी मतलब थाइमस, ये प्रोटीन की सेना बनाती है, ये मदद करती है। बी लिम्फोसाइट प्रोटीन आर्मी बनाती है और टी लिम्फोसाइट उसकी मदद करती है। और ये जो प्रोटीन की आर्मी बनती है बेटा, ये क्या है, एंटीबॉडी। और यही है बेटा जो पैथोजन को मार रही है, यही वो तलवार है जिससे पैथोजन को काटा जाता है। क्या होता है, बी लिम्फोसाइट क्या करती है भाई, तलवार बनाए, पैथोजन आया सीधा मारा, क्लियर है, धड़ाक से गर्दन उतार देती है, याद रखना साफ। ये हेल्प करती है भैया गर्म करने में, भाई मैं गैस जला देता हूं, ठीक है। ये क्या करती है, आर्मी खड़ी कर देती है अपनी। जैसे ही अब आएगा एंटीजन, खत्म। क्लियर है इतनी बात, इतनी क्लियर हो गई बात। एक्सपीरियंस पे काम करती है, सारा काम एक्सपीरियंस पे होता है, क्लियर है, सारा काम एक्सपीरियंस पे होता है, क्लियर। चलो, सारा काम एक्सपीरियंस पे होता है। एक आध एग्जांपल से आपको समझाता हूं। ये बैक्टीरिया आपकी बॉडी में आ गया, ठीक है, आपकी बॉडी में आया, आपकी बॉडी में ये इंफेक्शन फैला रहा है, इंफेक्शन फैला रहा है धीरे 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 धीरे। आपकी बॉडी ने तुरंत एच आई आर को फोन किया, आपकी बॉडी ने तुरंत किसको फोन लगाया, एच आई आर को। तुरंत उठाया जियो और तुरंत लगाया, हाँ भाई एच आई आर कुछ तो करो इसका, बैक्टीरिया का कुछ तो करो। तो क्या हुआ, एच आई आर ने बोला don't fear when I am here, मैं हूं, चिंता क्यों करते हो आप, टेंशन बिल्कुल मतलब मैं हूं ना। एच आई आर ने तुरंत किसको फोन लगाया बेटा, बोन मैरो को। और बोन मैरो ने तुरंत बी लिम्फोसाइट बनाई। क्या बनाई? B lymphocyte. और बी लिम्फोसाइट ने तुरंत क्या बनाना चालू कर दिया बेटा? प्रोटीन। क्या बनाना चालू कर दिया? प्रोटीन। बेटा इसमें हेल्प किसने कर रही? टी लिम्फोसाइट। इसमें हेल्प किसने करी? टी लिम्फोसाइट ने। क्लियर है? और जैसे एक बार हेल्प करना चालू किया, क्या बन गई बेटा? एंटीबॉडी। क्या बन गई? एंटीबॉडी। इसी को आप और हम प्रोटीन आर्मी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रोटीन आर्मी, सेना, सेना तैयार हुई। अब ये जो सेना है ना, जो आपको दिखाई दे रहा है एंटीबॉडी, गई और बैक्टीरिया का काम खत्म। क्लियर? फिर से बता रहा हूं, बैक्टीरिया ने बॉडी में हमला किया, इंफेक्शन फैलाया, एच आई आर को तुरंत फोन लगाया गया। जैसे इंफेक्शन फैला, हेलो, हाँ एच आई आर, कुछ तो करना पड़ेगा यार भाई, ये तो हमला कर रहा है हम पे, चलो कोई टेंशन मत लो, अपने पास है हथियार है। तुरंत किसको फोन लगाया गया? बोन मैरो को। बोन मैरो ने क्या करी? हाँ, बोन मैरो ने क्या करा? तुरंत लिम्फोसाइट को फोन लगाया, अरे भैया ये हमला कर रहा है, कोई तो आओ बचाने, है कि नहीं। जैसे ही पता चला कि हमला हो रहा है, बी लिम्फोसाइट ने फोन किया, भैया थोड़ी मदद कर दीजिए, गाड़ी वगैरह का इंतजाम कर दीजिए, हम जा रहे हैं। तो टी लिम्फोसाइट ने गाड़ी दे दी, बी लिम्फोसाइट चला गया और इस हमला करने वाले की गर्दन को उड़ा दिया। क्लियर है? इस तरह से काम करती है इम्यूनिटी। क्लियर है? इतनी बात आपको समझ में आ रही? इस तरह से काम करती है इम्यूनिटी। क्लियर है? ये एच आई आर की बात कर रहा हूं मैं, सी एम आई की भी बात नहीं किया मैंने, है ना, एच आई आर की बात कर रहा हूं। क्लियर हुआ इतनी बात? ठीक है। ये मेरे एग्जाम्पल्स है जो मैं यूज करता हूं, मैंने आपको बताया कि इस टाइप से ऐसे काम करता है। क्लियर है? तो फोन ऑन वाली बात, ठीक है ना। चलिए आते हैं उस सेना के पास। आपने नाम सुना सिकंदर का? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग एक साइंटिस्ट का नाम है, और उन्हीं के नाम जिस पे रखा गया उनका नाम था अलेक्जेंडर the great, Sikandar. उनको किसी ने हरा नहीं पाया। कहते हैं उनके पास ऐसी सेना थी कि उनको कोई हरा नहीं सकता था, अमर। हमारे पास भी ऐसी ही एक सेना है जो अंत तक नहीं हारती, और जिस दिन ये हार जाती है सब खत्म हो जाता है। क्लियर है? ईच एंटीबॉडी अब ये कैसे बनती है तो देखते हैं, पेप्टाइड चेन की बनी होती है। सारी एंटीबॉडियां किसकी बनी? भाई प्रोटीन है। प्रोटीन किससे बनती है बेटा? पेप्टाइड चेन से। प्रोटीन किससे बनती है बेटा? पेप्टाइड चेन से। कितनी पेप्टाइड चेन से बनी होती है बेटा? चार। कितनी पेप्टाइड चेन से बनती है? चार। प्रोटीन कितनी पेप्टाइड चेन से बनती है? चार। क्लियर है? Each antibody made peptide chain, peptide श्रृंखला से बनती है हर एंटीबॉडी। प्रोटीन है, कितनी पेप्टाइड श्रृंखला? चार। दो छोटी और स्मॉलर चेन और दो लार्ज, ठीक है, या हैवी बोलते हैं इसको, हैवी बोल देते हैं। दो हैवी चेन और दो लाइट चेन, दो बड़ी हल्की टाइप की चेन होती है, फॉर एग्जांपल आप समझ लीजिए ऐसी एकदम, और दो एकदम भारी भरकम चेन होती है। क्लियर है? इसके डायग्राम पे हम कल बात करेंगे, टेंशन मत लीजिए, कल डायग्राम का पूरा सेशन कर लेंगे एक, एनसीईआरटी के पूरे डायग्राम कल सेशन में होंगे, ठीक है ना, टेंशन मत लेना आप। दो लाइट चेन और दो हैवी चेन, चार चेन मिलती है तो क्या बनाती है, एक एंटीबॉडी, ठीक है। और ये एंटीबॉडी हमारी वो सिकंदर की सेना है जिसको कोई हरा नहीं सकता, मतलब बैक्टीरिया की बात कर रहा हूं, इसको लेके युद्ध लड़ने मत चले जाना, है ना, दिक्कत हो जाएगी। Example IgA, IgA, IgG, IgM, IgD, ETC, और भी बहुत सारे हैं। हमारे सिलेबस में एक और है, मैं उसका नाम यहाँ पे लिख देता हूं, यहां पे नहीं है, आगे है, आईजीई। क्लियर है? IgA, IgG, IgM, IgD और एक्सेट्रा। फिर से बोल रहा हूं, IgA, IgG, IgM, IgD और आईजीई। क्लियर है? और बहुत सारी होती है, ये मेन नाम है, और ये क्या क्या है आगे हम बहुत डिटेल में इसको पढ़ने वाले हैं। हमारे एनसीईआरटी में दिया हुआ है, हमारे सिलेबस में बेटा ए और ई है, एम और जी तो नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको बता दूंगा जब हम पढ़ेंगे दोनों इम्यूनिटी। क्लियर है? ये है बेटा हमारी एंटीबॉडी, ये है हमारी एंटीबॉडी। तीन पॉइंट्स, फिर से फिर से मैं रिवाइज कर रहा हूं आपको। Each antibody main peptide chain, made peptide chain, चार चार पेप्टाइड चेन से मिलकर बनती है कौन, एक एंटीबॉडी। क्लियर है? प्रोटीन है तो पेप्टाइड चेन तो होगी, उसमें कोई ज्यादा सोचने वाली बात तो है नहीं। इसके बाद बेटा दो लाइट होती है, दो हल्की चेन होती है और दो भारी चेन होती है, हैवी चेन होती है। क्लियर है? कौन कौन सी होती है बेटा? IgA, IgG, IgM, IgD, IgE। Clear है बेटा? ये एच आई आर के द्वारा बनाई है, हर किसी में एंटीबॉडी ही काम करती है, और ये उसके बारे में मैंने हल्का सा डिस्क्रिप्शन आपको दिया था। क्लियर है? इसके साथ ही बेटा हमारा एच आई आर फिनिश हो गया। क्या हो गया? फिनिश हो गया, एच आई आर फिनिश हो गया। बेटा किसी को डाउट हो एच आई आर में तो मुझे बताइए। बेटा एच आई आर में कोई डाउट हो तो बताइए। एच आई आर क्लियर है? एच आई आर क्लियर है? एक बार बता दीजिए मुझे कंफर्म करके कि एच आई आर क्लियर हो गया है, तब मैं आगे बढ़ता हूं सी एम आई में। एच आई आर क्लियर है?
मुझे इन्फॉर्म करिए, सोना नहीं है, जल्दी जल्दी जल्दी, दो मिनट है अपने पास। नो डाउट, ठीक है बेटा, क्लियर है, ओके। और क्लियर है? किसी कोई डाउट है कहीं पे, कोई एग्जांपल पे, कुछ पे क्लियर है? क्लियर है, ठीक है भैया, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, सब क्लियर है, क्लियर क्लियर बोल रहे हैं, ठीक है। मैं अब इसको क्लियर करता हूं, आगे बढ़ता हूं, ठीक है। चलिए, ये मेरी फेवरेट टाइप की इम्यूनिटी है, वैसे तो मेरी बहुत सारी फेवरेट है, लेकिन ये इम्यूनिटी बहुत मजेदार है। देखिए क्यों। CMI, cell mediated immunity, CMI, cell mediated immunity. Cell, इसका मीडियम क्या होगा बेटा? सेल। एच ह्यूमोरल थी, तरल थी तो ब्लड था, लिम्फ था, है ना। इसका क्या है बेटा? सेल है। अच्छा, उसमें याद करो main candidate, main role hero का कौन निभा रहा था? B lymphocyte. T कौन था? हीरो का भाई। यहां हीरो कौन है? T lymphocyte. तो आखिरकार हमारे हीरो को मौका मिल ही गया रोल करने का। टी लिम्फोसाइट यहां हीरो है, क्लियर है। अच्छा, ये जो पॉइंट है ना बेटा, ये दो पॉइंट ब्रह्मास्त्र। क्यों ब्रह्मास्त्र बहुत आते हैं बेटा नीट में। आप पिछले पांच साल के पेपर उठा लीजिए, आपको ये क्वेश्चन मल्टी टाइम्स मिल जाएगा, तीन बार चार बार भी मिल सकता है, ठीक है। आप क्वेश्चन पेपर उठाएंगे तो आपको पता चलेगा बेटा। जो आपने सुना होगा, जैसे आपने किडनी ट्रांसप्लांट के बारे में सुना होगा, तो किडनी बेटा ट्रांसप्लांट करने से पहले हमको मैच करना पड़ता है, किडनी मैच करते हैं तब ट्रांसप्लांट करते हैं, क्लियर है। क्यों मैच करते हैं? अगर बिना मैच करे लगा दे तो किडनी रिजेक्ट हो जाती है, उसको रिजेक्ट करने का काम सीएमआई का है, ऑर्गन रिजेक्शन, ऑर्गन को रिजेक्ट करने का काम, मना करने का काम, ऑर्गन को रिजेक्ट करने का काम किसका है? इनका। अंग प्रत्यारोपण को मना करना किसके हाथ में है? सीएमआई के। Help in organ transplant, help in organ transplant मतलब अगर कोई भी अंग का आपको प्रत्यारोपण करना है, ग्राफ्टिंग करनी, ग्राफ्ट करना है किसी भी ऑर्गन को, तो सबसे पहले आपको मैच कराना पड़ेगा। तभी अगर आपने बिना मैच किए ऑर्गन डाला, इसने तुरंत उस ऑर्गन को रिजेक्ट कर दिया, तुरंत रिजेक्ट कर दिया और उस ऑर्गन को डैमेज कर दिया। क्लियर है? तुरंत ये उसको डैमेज कर देता है। इतनी बात क्लियर हुई? मैं फिर से बता रहा हूं, ये ऑर्गन रिजेक्शन करता है और हेल्प इन ऑर्गन ट्रांसप्लांट में भी हेल्प। भाई इसके बिना तो ऑर्गन ट्रांसप्लांट कर ही नहीं सकते बिना मैच किए। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, सेल ये हमारी रक्षा के लिए बेटा, ताकि कोई बाहर का व्यक्ति ना आए। ये अपने व्यक्ति और बाहर के व्यक्ति में पहचान करती है। क्या करती है? अपने व्यक्ति और बाहर के व्यक्ति में पहचान करती है, बाहर वालों को अंदर नहीं आने देती। तो आप ये सोच रहे होंगे ये तो हमारे लिए अच्छी नहीं हुई, ये तो हम किसी की भी किडनी निकाल के डाल देते। बेटा अच्छी इसलिए है क्योंकि जितने बैक्टीरिया आएंगे, वायरस आएंगे, ये उनको भी तो पहचान लेगी, उन पे भी तो हमला करेगी। इसका एक काम ऑर्गन रिजेक्शन भी है भाई, ऑर्गन भी कोई गलत ऑर्गन आ गया तो दिक्कत हो सकती है ना, इसलिए काम करती है। कैसे? तो मैं आपको एक इसका एग्जाम्पल बताता हूं। होता क्या है, हमारी बॉडी में इम्यूनिटी CMI organ में आती है और ऑर्गन को क्या करती है बेटा? चेक करती है। क्या करती है? चेक। अगर इसको चेक में कितने परसेंट मैच मिल रहा है? 99% मैच मिल रहा है। क्लियर है? चेक करा, 99% मैच मिला, ओके, बात खत्म। क्लियर है? हर थोड़े समय में, हर थोड़े टाइम में, सम टाइम में क्या करती है ये हमारी बॉडी में लगातार ये इम्यूनिटी, जैसे यहां से फोन किया, हाँ भैया भेजो चेक करने के लिए, तुरंत भेजा ऑर्गन में, चेक किया 99% मैच कर रहा है, अपना ही आदमी है, रहने दो, कुछ मत करो, ओके ओके। क्लियर है? फिर से बता रहा हूं, बॉडी में इम्यूनिटी क्या करती है? सीएमआई ऑर्गन को चेक करती है, हर थोड़ा देर में फोन लगाती है, भैया ऑर्गन मैच करो, ठीक है, अपना आदमी है, 99% मैच हो रहा है, ठीक है, बढ़िया, ओके। गड़बड़ तब होती है ना जब ट्रांसप्लांट करते हैं। देखिए ये नॉर्मल रिएक्शन है, नॉर्मली हमारी बॉडी में होता है। अब समझ लीजिए आपने ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया है, और वो भी कैसा ट्रांसप्लांट है? Without match. कैसा ट्रांसप्लांट है? विदाउट मैच, बिना मैच किया। समझ लीजिए आपकी किडनी खराब है, आपने दूसरे किडनी लेके डाल दी, क्लियर है, विदाउट मैच। जैसे ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया, आपने ऑर्गन डाला, ये नया ऑर्गन है, ये ठीक है ना, ये नया ऑर्गन है। क्या हुआ इतने में, जैसे ही पता चला सीएमआई आई हर थोड़ा देर में आती है, देखा, चेक किया, 40% मैच कर रहा है। चेक किया 30-40% या तो बहुत कम या तो 30-40% मैच कर रहा है, कुछ गड़बड़ है। तुरंत इसने चेक किया और तुरंत इसने क्या बनाना चालू कर दी बेटा, एंटीबॉडी। और एंटीबॉडी बनाएगी और ये जो ऑर्गन है आपका जो आपने ट्रांसप्लांट कराया है इसको खत्म कर देगी। क्लियर है? इसको खत्म कर देगी। मैं फिर से आपको बता रहा हूं, समझ लीजिए आपने विदाउट मैच किसी दूसरे किडनी, मतलब किसी भी रैंडम आदमी किडनी लगा दी, मैच नहीं किया, मैच कर ही नहीं रहा है दोनों की किडनी, फिर भी आपने लगा दी, क्या होगा? जैसे आपने ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया, ऑर्गन गया बॉडी के अंदर, तुरंत सीएमआई ने फोन करी और चेक करवाया कितने परसेंट मैच मिल रहा है, 40%। कितने परसेंट मैच मिल रहा है? 40%। भैया गड़बड़ा है, ये अपना आदमी नहीं है, बाहर का आदमी है, तुरंत फोन करो मिलिट्री को, दूसरे बॉर्डर से आया है, है ना, ये अपने देश का नहीं विद्रोही देश का है, तुरंत फोन करो मिलिट्री को। तुरंत मिलिट्री को फोन किया गया, आर्मी, याद करिए, आर्मी ने इस ऑर्गन को डैमेज कर दिया, खत्म कर दिया। क्लियर है? जैसे बॉर्डर पे चेकिंग करने गए, बॉर्डर पे चेक करने गए, पता चला ये अपना सैनिक नहीं है, तुरंत मिलिट्री को फोन करो, मिलिट्री ने फोन आया, मिलिट्री आई और मिलिट्री ने उसको या तो पकड़ लिया तो खत्म कर दिया। क्लियर है? अगर आप विदाउट मैच ऐसा करेंगे तो कुछ ऐसा होगा, इसलिए ऑर्गन रिजेक्शन इसको बोलते हैं बेटा, क्या बोलते हैं इसको? ऑर्गन रिजेक्शन, नकारना। इसलिए बेटा हमको मैच करके करनी पड़ती है। आप देखिए, किडनी थी, आपने क्या किया, पहले मैच किया, उसके बाद क्या किया आपने, ट्रांसप्लांट किया, ये ऑर्गन किडनी, मतलब ऑर्गन लिख देता हूं। तुरंत इधर से कौन आ गई, सीएमआई। क्या किया बेटा, चेक किया, 95% मैच, 95% मैच, वाह, बोल दिया ओके। बेटा ये ऑर्गन भी अपना नहीं है, ये कैसा ऑर्गन है, ट्रांसप्लांट किया हुआ।
ये ऑर्गन भी अपना नहीं है, ट्रांसप्लांट किया हुआ है, लेकिन बेटा हमने इसमें क्या कर लिया है, मैच। क्या कर लिया है, मैच। क्लियर है? इसी वजह से ये ओके, कुछ भी नहीं होने वाला। इसलिए किडनी मैच करके या कोई भी ऑर्गन जो भी ट्रांसप्लांट किया जाता है वो बिना मैच किए नहीं किया जाता। ये सीएमआई जो है ना, वरना उसको खत्म कर देगी, ठीक है। तो मैं आपको यही बताता हूं सीएमआई के बारे में। नंबर वन, सेल से कंडक्ट होती है। Number two, organ rejection. Number three, organ transplant. आपको मैच करना पड़ेगा, प्रत्यारोपण से पहले मैच करना पड़ेगा। अगर आपने मैच नहीं किया और गलत निकल गया, मैच नहीं हुई किडनी, तो ये उसको खत्म कर देगी। ये नीट में क्वेश्चन बहुत आया है, PNST में बहुत आता है, याद रखिएगा, ठीक है। फिर से मैं एक बार बात करूंगा सीएमआई की, आज के आखिरी टॉपिक की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। CMI, cell mediated immunity, clear है। सेल मीडियम होती है इसमें, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी नाम में राज। टी लिम्फोसाइट हीरो है, वहां दोस्त हीरो का भाई था, यहाँ हीरो है। ऑर्गन रिजेक्शन के लिए जिम्मेदार है, ऑर्गन ट्रांसप्लांट। बॉडी क्या करती है, इम्यूनिटी, सीएमआई ऑर्गन को चेक करती है और ओके करती है। अगर आपने विदाउट मैच ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया, ये ऑर्गन को जैसे चेक करेगी, मैच नहीं करेगा, एंटीबॉडी बना के इस ऑर्गन को खत्म कर देगी। इसीलिए हमेशा हमको मैच करके काम करना पड़ता है। क्लियर है? सीएमआई, यह है सीएमआई, यह है एचआईआर, ये है आपकी एंटीबॉडी के बारे में चीजें दी हुई है। क्लियर है? ठीक है। ये हमने टाइप्स ऑफ इम्यूनिटी देखा। अब हम इम्यूनिटी के कुछ और टाइप्स कल देखेंगे, आज तो हमारी क्लास लगभग खत्म होने वाली है, कल देखेंगे। तो बेटा मैं फिर से एक बार आपको क्लियर करता हूं कि हमने आज क्या-क्या बात करी। इम्यून सिस्टम आपको जिंदा रखने में इसका सबसे बड़ा योगदान है। मैं कई लोग से पूछता हूं आप मरते क्यों हैं, आप मरते क्यों हैं, नेचुरल डेथ क्यों होती, कोई बताइए जरा। दो तीन कारण है बेटा। नंबर वन, सेल डिवीजन बंद हो जाता है, इसलिए झुर्रियां आती हैं। अभी भी तो सेल स्किन निकल रही है पर झुर्रियां नहीं आ रही क्योंकि लगातार सेल डिवाइड कर रही है। नंबर वन। नंबर टू क्या होता है बेटा, इसमें इम्यूनिटी खत्म हो जाती है। ये जो आपको टी लिम्फोसाइट दिख रहा है, जब हम एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ेंगे तो मैं आपको वहां पे बताऊंगा, ये मैं आपको बताऊंगा, ये थाइमस ग्लैंड बेटा बुढ़ापे तक नहीं रहती, 50 के बाद लगभग लगभग डिजनरेट होना चालू करती है और मर जाती। अब आप ही सोचिए कि एक बार ये मर गई, गड़बड़ हो जाती है। अब आप एक और मन में सवाल आ रहा होगा, सर ये मर गई तब तो सीएमआई खत्म, कोई भी ऑर्गन डालो बेटा तब तो ऑपरेशन ही नहीं कर सकते ना आप 60 प्लस में, बहुत मुश्किल होती है। क्लियर है? थोड़ा बहुत रहती है, पूरी तरह खत्म नहीं होती। क्लियर है? तो हमने इम्यूनिटी की बात करी, अलग अलग फेजेस की बात करी। मैंने आपको इम्यूनिटी के बारे में बताया, दो टाइप की होती है, एक हम प्राप्त करते हैं, एक पैदा होने के साथ आती है।
ये मैंने आपको इसके बारे में बताया, आप स्क्रीनशॉट चाहे तो लेके और नोट बनाइए, नोट्स बनाते रहिए भाई, है ना। ये इसके बाद हमने फिजिकल बैरियर्स पे बात करी, इसके बाद हमने एक्वायर्ड इम्यूनिटी बात करी, बाहर से मिलती है, एक्सपीरियंस मेमोरी। टाइप्स दो होते हैं बेटा, एक फ्लूइड के द्वारा कंडक्ट होती है, दोनों में ही कॉमन है, बी और टी लिम्फोसाइट, ठीक है। बी लिम्फोसाइट प्रोटीन आर्मी बनाता है, एंटीबॉडी, और टी लिम्फोसाइट क्या करता है, हेल्प करता है। नंबर वन। नंबर टू, ये देखिए बैक्टीरिया बॉडी में गया, इन्फेक्शन हुआ, H I R B lymph, protein की आर्मी बनी और खत्म। क्लियर है। एंटीबॉडी मैंने आपको बताया चार चैन होती है, दो बड़ी दो छोटी, ये टाइप्स लिखाया मैंने आपको। सेल मेडिएटेड सेल होती है, सेल डिपेंड करती है T lymphocyte, organ rejection, help in organ transplant, बेटा बॉडी इम्यून चेक, ओके। अगर आपने बिना मैच के डाल दिया तो गेम खत्म कर देगी ऑर्गन का, ये अगर आपने मैच करके डाला तो, तो क्लियर है बेटा। आज की हमारी जो क्लास थी बेटा, ठीक है, जो हमारी जूलॉजी की थर्ड क्लास थी, उसमें हमने इम्यूनिटी के बारे में बात किया, ठीक है। कोई डाउट हो तो बताइए, किसी को डाउट हो तो बताइए बेटा। बेटा क्या क्या मैच, महक बेटा क्या क्या मैच करना पड़ता है, तो बेटा इसमें ना ब्लड ग्रुप भी मैच करना पड़ता है और कई सारी चीजें मैच करनी पड़ती है बेटा, ठीक है ना। सिर्फ ब्लड ग्रुप नहीं, बहुत सारी चीजें होती हैं। ब्लड ग्रुप तो आपने देखा ही होगा, मैच करना ही पड़ता है, उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें होती है बेटा मैच करने के लिए। क्लियर है। सैंपल लेके मैच करते हैं बेटा, ज्यादातर ब्लड मैच ज्यादातर किया जाता है, कुछ और चीजें भी मैच की जाती हैं, ठीक है। कोई डाउट नहीं है बेटा। मेरी टाइम जूलॉजी का सेट है बेटा, सुबह आठ बजे, लगभग आठ सवा आठ बजे से चालू हो जाती है क्लास, आठ का टाइमिंग है, आप आठ बजे ज्वाइन कर ले मुझे, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कोई डाउट हो तो बताइए बेटा, कोई डाउट हो तो बताइए बेटा, कोई डाउट हो तो बताइए मुझे जल्दी से, जल्दी से, नहीं तो हम अपने लेक्चर को खत्म करने वाले हैं, दो तीन बातें आपसे और करेंगे, हो गया।
बेटा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना, शेयर करिए ज्यादातर लोग के पास। अगर आपको मेरी जूलॉजी समझ में आ रही है तो आप शेयर करिए मेरी क्लास को, ठीक है बेटा। हो जाएगा, हो जाएगा, आप टेंशन मत लो बेटा। सुवी बेटा क्या हो रहा है एक्चुअल में, अभी हम ना स्लो चल रहे हैं थोड़ा सा। क्यों स्लो चल रहे हैं? बेस को ठीक करने के लिए बेटा। स्पीड चलेंगे, ये हमारी YouTube पे क्लासेस हैं, हमारा जो ऐप है जो मैं आपको पहले बता चुका हूं, फिर से एक बार बता देता हूं। ये देखिए बेटा, इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। ये हमारा बैच का आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, है ना, ये बैच आप ज्वाइन कर लीजिए बेटा। स्पीड से चलेंगे, आप टेंशन मत लो, कंप्लीट हो जाएगा बेटा, स्पीड से चलने वाले हैं। सिलेबस के आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, स्पीड से चलने वाले हैं, ठीक है, ठीक है। अगर बेटा कोई भी डाउट आता है तो ये नंबर मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, फिर से एक बार रिवाइज कर रहा हूं। ये 162 वाला जो नंबर है व्हाट्सएप नंबर है, इसमें आप अपनी डिटेल्स लिख के सेंड कर सकते हैं। कोई डाउट आता है आप इन दोनों नंबर पे कभी भी कॉल कर सकते हैं, हर, ठीक है ना। और 5 मिनट बाद बेटा बॉटनी क्लास कंटिन्यू होने वाली है, तो कहीं जाइएगा मत, ठीक है। और ज्यादातर शेयर करिए, ठीक है। अगर आपको मेरी जूलॉजी समझ में आती है तो शेयर करिए, ठीक है। इसके बाद ये जो वीडियो है ये अपलोड हो जाएगी चैनल पे, उस पर कमेंट्स करिए, ठीक है, ठीक है। तो आज बेटा हमने इम्यूनिटी की बात करी, जंग वगैरह लड़ा, राम श्याम को बचाया। कल हम बात करेंगे थोड़ा एक लेवल आगे की, और कल की बात बहुत ही मजेदार होने वाली है क्योंकि वो जुड़ी है वैक्सीन से। भाई लगी तो होगी अभी एक साल में, तो जिसको वैक्सीन का नाम भी नहीं पता था उन्होंने वैक्सीन लगवाई है, ठीक है। तो कल बात करेंगे बेटा, आज के लिए इतना ही, ठीक है बेटा, ठीक है बेटा। अगर कैसे कुछ लोगों को डाउट्स है कि हम ऑनलाइन क्लास लेते हैं, तो बेटा ऐसा नहीं, हमारी ऑफलाइन क्लासेस भी लगती हैं जो आपके बालाघाट में स्थित है, हमारी BHOPAL ACADEMY। आप ऑफलाइन सेंटर आके विजिट कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप नहीं आ सकते हैं तो इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ये पूरे कोर्सेज बेटा UPSC, MPPSC, JEE, NEET, CA, ICR, PAT, PNST, SSC, bank, railway, हर चीज की तैयारी हमारे यहाँ कराई जाती है बेटा। सबके स्पेशलिस्ट हैं, एक्सपर्ट टीचर्स हैं, ठीक है। और ये हमारे जेई का मैंने आपको सिलेक्शन पहले ही बताया, जेई का 2 मंथ का सिलेक्शन है बेटा। और जो अभी PNST एग्जाम होने जा रही है, अगर हमको जितना विश्वास है हम बहुत सारे सिलेक्शन देने वाले हैं और आपसे बात करेंगे जस्ट एग्जाम के बाद, ठीक है बेटा। अच्छे से एग्जाम दीजिएगा। आज की मेरी क्लास में सिर्फ।